जो Shampoo हम हमारे सर को धोने के लिए यूज़ करते हैं, क्या वही Shampoo हम हमारे Dog के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं? ये एक कॉमन सा एक डाउट था। अब जिस तरह हम यूज़ करते हैं, बहुत सारे ब्रांड नेम्स आते हैं अलग अलग, जैसे डव हो गया, पैंटिन हो गया, चिक्स हो गया, हेड एंड शोल्डर हो गया, और भी बहुत सारे Shampoo आते हैं जिससे हमारे हेयर काफ़ी ज़्यादा सिल्की हो जाते हैं, स्मूथ हो जाते हैं और जो डैंड्रफ से भी राहत दिलाते हैं। अब हम ये सोचते हैं कि ये जो Shampoo है हमारे सर के ऊपर इतना अच्छा काम कर रहे हैं, तो क्या ये Shampoo हमारे Dog के ऊपर भी काम करेंगे, क्यों ना मैं इसको अप्लाई कर लूँ। वहीं हम गलती कर बैठते हैं। बहुत सारे लोगों के ये कॉमन एक डाउट थे कि सर क्या जो ह्यूमन के लिए जो Shampoo जो बने होते हैं उसका इस्तेमाल हम हमारे dogs के ऊपर भी कर सकते हैं, भले ही आपके पास एक पपी ही क्यों ना हो, एक ग्रोइंग Dog ही क्यों ना हो, एक अडल्ट Dog ही क्यों ना हो। तो आज इसी का आंसर देने के लिए ये एक प्यारी सी एक छोटी सी वीडियो आपके सामने मैं लेके आया हूं। प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखना और अपनी नॉलेज को आप इंप्रूव जरूर करना, और अगर आप गलती कर रहे हो तो आज ही उसको सुधारना। The pet vision channel को आप सब्सक्राइब जरूर कर लो अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो, बिकॉज हम dogs और cats दोनों के ऊपर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर वीडियो लाते रहते हैं। अब जैसे आपने टाइटल पढ़ा, थंबनेल पढ़ा, इस टॉपिक के ऊपर ना आपको वीडियो बहुत ज़्यादा ही कम देखने को मिलेगी, लेकिन जो बेस्ट आपको गाइडेंस मिलेगी the pet vision channel से, तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो। वो जो लाल वाला जो बटन है ना उसको दबा दो फटाफट से और सब्सक्राइब करके इस वीडियो को देखो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इसका आंसर क्या रहेगा? इसका आंसर रहेगा नहीं मेरे प्यारे दोस्तों, जो ह्यूमन के लिए जो Shampoo यूज किए जाते हैं उनके अंदर कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स ऐड होते हैं जो आपके Dog के जो कोट जो होता है उसको बहुत ज़्यादा ही रफ कर देंगे, तो इसलिए आपको उसका इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। जो Shampoo आप यूज करोगे, जो आप ह्यूमन के यानी हमारे सर के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, वो Shampoo क्या करते हैं, आपके Dog की जो स्किन के ऊपर जो नेचुरल जो ऑयल्स जो होते हैं ना उनको हटा देते हैं। अब वो नेचुरल ऑयल आपके Dog की स्किन को प्रोटेक्ट करने के लिए ही तो होते हैं। अगर आपने इस Shampoo का यूज कर लिया तो वो ऑयल ही हट जाएंगे, तो आपके Dog की स्किन काफी ज्यादा डिस्टर्ब हो जाएगी। आपके Dog की स्किन से ज्यादातर मात्रा में आपको हेयर फॉल देखने को मिलेगा, पैचेस भी देखने को मिलेंगे। तो इसलिए आपको बिल्कुल भी Dog के लिए जो Shampoo आते हैं उन्हीं का इस्तेमाल करना है, जो ह्यूमन वाले जो Shampoo है उनका इस्तेमाल आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। लेकिन क्या इसका कोई अल्टरनेटिव भी है कि इन इमरजेंसी अगर बाई चांस हमारे पास Shampoo खत्म हो जाए और हम मार्केट में नहीं जा पा रहे, हम कहीं बाहर रह रहे हैं जहां पे हमारे नियर बाय में पेट शॉप नहीं है, तो उसके अल्टरनेटिवली हम क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, तो वो भी मैं बताऊंगा। लेकिन आप पहले ये समझ लीजिए कि इसके क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं ह्यूमन वाले Shampoo अप्लाई करने के। सबसे पहले तो आपके Dog के हेयर फॉल होने की जो प्रोबेबिलिटी है वो बढ़ जाएगी। अगर हेयर फॉल नहीं हो रहे हैं तो वो आज ही स्टार्ट हो जाएंगे। आपको वहां पे पैचेस देखने को मिलेंगे, जिसको हम बोल सकते हैं कि बॉल्डनेस आ जाएगी, एक गंजापन आपको देखने को मिलेगा। आपके Dog की बॉडी के ऊपर आपको इचिंग देखने को मिलेगी, आपका Dog इचिंग करेगा, हेड को शेक करेगा, वो ज्यादा इचिंग करने से वो अपनी स्किन को काफी ज्यादा स्क्रैचेस भी डाल सकता है और स्क्रैचेस डालेगा तो उसको ही प्रॉब्लम होगी।
और ज़्यादा वो लिकिंग भी करता हुआ नजर आएगा, बिकॉज उसको ऐसा लग रहा है कि पता नहीं मेरी बॉडी के ऊपर ऐसा क्या केमिकल लग गया है जो मुझे डिस्टर्ब कर रहा है। क्योंकि अब shampoo हम यूज़ करते हैं तो उसके अंदर एक अच्छी सी खुशबू आती है, तो जब आप shampoo यूज़ करते हो तो आपके हेयर्स में से इतनी अच्छी खुशबू आती है ना, आपको ये लगता है कि यार मैं इसको स्मेल करता ही रहूँ। तो Dog की तो वैसे ही स्मेलिंग जो कैपेसिटी होती है, पावर होती है, बहुत ज़्यादा ही हाई होती है। तो इसलिए आपको ह्यूमन के जो shampoo है यूज़ नहीं करने हैं। अगर आप यूज़ करोगे तो Dog की स्किन के ऊपर रैशेज भी आ सकते हैं, हेयर फॉल हो सकता है और रफ हेयर कोट हो जाता है आपका, और जितने भी जो नेचुरल ऑयल्स जो प्रेजेंट होते हैं हमारे Dog की स्किन के ऊपर वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। तो आपको बिल्कुल भी ह्यूमन के जो shampoo इस्तेमाल नहीं करना। लेकिन अब मैं बात करता हूं इसके अल्टरनेटिवली क्या है। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपके घर में छोटे बेबी हैं, छोटे बच्चे हैं, तो उनके लिए आप बेबी shampoo लाते होगे। बेबी shampoo यानी जो जॉनसन्स बेबी आता है, देखो मैं किसी भी कंपनी का एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूं, ये मैं आपको एक एक्सपीरियंस वाइज, एक कंटेंट वाइज ही समझा रहा हूं, ठीक है। जो बेबी जो shampoo होता है तो उसके अंदर कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट मिलाए जाते हैं जो कि आपके बेबी की जो स्किन को सॉफ्ट बनाएंगे, उसकी स्किन को रफ नहीं होने देंगे, उसको हेल्दी रखेंगे। यानी जो स्किन के लिए रिक्वायर्ड अमाउंट में जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो shampoo के अंदर डाले जाते हैं। तो वही जो shampoo है आप अपने Dog के ऊपर भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपके पास एक पपी है तो आप उसमें भी कर सकते हो। तीन से तीन मंथ वाले की मैं बात कर रहा हूँ, तीन महीने से कम वाला जो पपी है उसको बाथिंग बिल्कुल भी प्रोवाइड नहीं करनी है, उसको आप ड्राई बाथ दीजिए क्लीन करने के लिए, ठीक है। अगर ग्रो ग्रोइंग कर रहा है आपका Dog तो उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। अगर अडल्ट है तो उसके अंदर भी आप जो बेबी जो shampoo होता है, जॉनसन्स बेबी जो shampoo होता है, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो बेसिकली इसका भी इस्तेमाल करने के कुछ रूल्स होते हैं। अब मैंने आपको अल्टरनेटिवली बता दिया कि आप बेबी shampoo इस्तेमाल कर सकते हो। आप बहुत तेज हो, मुझे पता है। आप क्या करोगे, ये सोचोगे यार Dog का तो shampoo इतना महंगा आता है, मैं बेबी वाला shampoo ले आता हूँ, ये ला के रख लूंगा और इसी से नहलाना स्टार्ट कर दूंगा। मेरे प्यारे दोस्तों, ओनली आपको इमरजेंसी में ही इसका इस्तेमाल करना है, आपको रेगुलर बेसिस पे इसका इस्तेमाल नहीं करना है, वरना आपको साइड इफेक्ट देखने को मिलेंगे। जो मैंने साइड इफेक्ट्स अभी आपको बताए हैं वही साइड इफेक्ट्स आपको देखने को मिल सकते हैं अगर आप काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इसका इस्तेमाल कर रहे हो। कि महीने में, हफ्ते की बात चल रहा हूँ, हम, हम हफ्ते की बात करते हैं, हफ्ते में आपने अपने Dog को चार बार नहला दिया इस shampoo से, तो यही सिम्टम्स नजर आना स्टार्ट कर देंगे। तो इमर-, इन इमरजेंसी महीने में एक या दो बार आप इस shampoo से अपने Dog को नहला सकते हो, लेकिन इसको ज़्यादा आपको कंसर्न नहीं करना है। आपको अपने Dog के लिए अच्छा एक क्वालिटी का जो Dog के लिए जो स्पेशल जो shampoo बनाए जाते हैं उन्हीं का इस्तेमाल करना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये एक छोटा सा एक डाउट था, लेकिन ये डाउट एक बड़ा डाउट हो सकता है जब आप अपने डॉक्टर के पास लेके जाते हो, अपने वेट, अपने वेट के पास लेके जाते हो अपने पेट को, देन आप बोलते हो कि सर इसकी स्किन बड़ी ड्राई है।
तो आपके वेट पूछते हैं कि आपने Shampoo कौन सा यूज़ किया, आप बोलोगे कि सर मैंने जो ह्यूमन में जो यूज़ करते हैं ना वही यूज़ कर लिया। तो यही आप सबसे बड़ी गलती कर बैठते हो। तो आपको किसी भी वेटनरी डॉक्टर को ब्लेम नहीं करना है, किसी भी वेटनरी प्रैक्टिशनर को ब्लेम नहीं करना है, ये आपकी ही गलती होती है। तो आपको ह्यूमन वाले Shampoo बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करने। तो मैं आशा करूंगा आपका जो ये डाउट है वो क्लियर भी हो गया होगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताना, और क्या आपके कुछ कुछ और भी डाउट्स हैं इस टॉपिक से रिगार्डिंग, उनके बारे में भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।